How to fix TikTok no network connection. तो दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे अपना टिकटॉक एप्लीकेशन खोलते हैं तो ज़्यादातर क्या होता है कि हमें यहाँ पे नो नेटवर्क कनेक्शन हमें शो होता है और ये प्रॉब्लम हमें परेशान करके रखता है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें और इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पाया जाए, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना और यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको कुछ सेटिंग्स करना है, ठीक है, एकदम ध्यान से आप सेटिंग्स को देखिएगा। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला जो है आप अपना इंटरनेट कनेक्शन एक बार चेक कर लीजिएगा। कभी-कभी इंटरनेट कनेक्शन ऑटोमेटिकली ऑफ होने के वजह से भी दोस्तों हमें ये प्रॉब्लम शो होता है, ठीक है। इंटरनेट कनेक्शन आपका ऑन है उसके बावजूद भी आपको ये प्रॉब्लम शो हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आप सेटिंग्स पे चले जाइए, मैं आपको बताऊंगा कैसे सॉल्व करना है। अपने मोबाइल का सेटिंग्स को खोल लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों आपको जाना है dual SIM and cellular network पे, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद में दोस्तों आप एक काम कर सकते हैं, अपना मोबाइल डाटा जो है वो आप एक बार स्विच कर लीजिए। यदि आपके मोबाइल में दो सिम है तो एक सिम का मोबाइल डाटा ऑफ करके दूसरा सिम का ऑन कर लीजिएगा। कभी-कभी नेटवर्क कनेक्शन एकदम स्लो होने की वजह से आपको वो प्रॉब्लम शो हो सकता है। लेकिन दोस्तों ये करने के बावजूद भी आपको प्रॉब्लम शो हो रहा है, तब आप क्या कर सकते हैं, एयरप्लेन मोड को एक बार ऑन कर दीजिएगा और उसके बाद में अपना मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और दोबारा आप जो है एयरप्लेन मोड को ऑफ करके एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसके बावजूद भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है, तब दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जाना है एप्लीकेशन मैनेजमेंट में, अपने मोबाइल का एप्लीकेशन मैनेजमेंट में आपको जाना है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको उस एप्लीकेशन ढूंढना है जिस एप्लीकेशन में आपको प्रॉब्लम आ रहा है। तो हमारे एप्लीकेशन में आ रहा है टिकटॉक में हमें आ रहा है, तो हम ढूंढ लेते हैं यहाँ पे टिकटॉक और टिकटॉक के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको एक बार फोर्स स्टॉप क्लिक कर देना है, फोर्स स्टॉप इसे कर देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको जाना है स्टोरेज यूसेज पे। और दोस्तों ध्यान रहे कि यहाँ पे जो मैं करने जा रहा हूँ क्लियर डाटा, ये करने के बाद में आपका टिकटॉक जो है वो लॉग आउट हो जाएगा, आपको री लॉगिन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टिकटॉक में क्लियर डाटा कर देना है और इसे क्लियर कर देना है। क्लियर करने के बाद में दोस्तों आप अपना मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिएगा। आप हो सके तो यहाँ पे परमिशन पे जाके ये सारा परमिशन भी आप अलाउ कर दीजिए। उसके बाद में मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, अपना टिकटॉक एप्लीकेशन खोलिए, आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.